नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल filmy vani पर। दोस्तों, साउथ फिल्मों का क्रेज जब से बढ़ा है तब से एक नाम आपको अक्सर सुनने को मिल रहा होगा, वो है पैन इंडिया। कभी पैन इंडिया फिल्में तो कभी पैन इंडिया सुपरस्टार। अक्सर आपने ये भी सुना होगा कि Allu Arjun की ये फिल्म पैन इंडिया लेवल पर रिलीज हो रही है। थलापति विजय की इस फिल्म को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाएगा। तो सबसे पहले जानते हैं कि पैन इंडिया का मतलब होता क्या है। दोस्तों, पैन इंडिया फिल्में वो फिल्में होती हैं जिसे पूरे इंडिया में एक साथ रिलीज किया जाता है, इस उम्मीद के साथ कि फिल्म को मैक्सिमम ऑडियंस तक पहुंचाया जा सके और फिल्म का रेवेन्यू ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ सके। उसी तरह पैन इंडिया सुपरस्टार वो स्टार होता है जिसका पूरे देश की ऑडियंस पर वर्चस्व हो, पहचान हो और पूरा देश उनकी फिल्में देखना पसंद करता हो। कम शब्दों में वो स्टार जिनको पूरे इंडिया में स्टारडम प्राप्त है और उनकी काफ़ी तगड़ी फैन फॉलोइंग है, उन्हें कहते हैं पैन इंडिया सुपरस्टार। खास बात यह है कि वे अपनी फिल्म को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज करके फिल्म की सफलता से अपना स्टारडम भी साबित कर चुके हैं। वैसे तो साउथ फिल्मों का क्रेज आज जिस भी लेवल पर है उससे ये तो साफ तौर पर देख सकते हैं कि बहुत से south actors को पैन इंडिया लेवल पर पॉपुलैरिटी प्राप्त है। मगर टेक्निकली अभी के पॉपुलर एक्टर्स में तीन स्टार्स को ही ये कह सकते हैं कि वे असली पैन इंडिया सुपरस्टार हैं, Allu Arjun, Prabhas और rocking star yash. थोड़ा पीछे जाकर देखें तो सुपरस्टार रजनीकांत सर अपने समय तक के पहले पैन इंडिया सुपरस्टार कहलाए। इनकी फिल्में जनरली अक्रॉस इंडिया अलग अलग दर्शक वर्ग के द्वारा पसंद की जाती रहीं। इसके अलावा अरविंद स्वामी, अर्जुन सरजा, नागार्जुना और चियान विक्रम को भी पैन इंडिया लेवल पर एक्सेप्टेंस मिला, मगर रजनीकांत सर के जितना किसी की भी फैन फॉलोइंग नहीं हो सकी। रजनीकांत सर तो पैन इंडिया सुपरस्टार नहीं बल्कि यूनिवर्सल सुपरस्टार हैं। ऐसे लेजेंडरी एक्टर्स पर अब क्या ही कहें। फिलहाल हम चर्चा करेंगे आज के समय के बिगेस्ट सुपरस्टार्स की, जानेंगे तीनों में से कौन सबसे बड़ा सुपरस्टार है। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, पैन इंडिया पर रिलीज हुई फिल्मों को मद्देनजर रखते हुए अगर हम बात करें कि किस फिल्म के बाद पैन इंडिया शब्द इतना चर्चा में आया तो वो है बाहुबली द बिगिनिंग। ये सच्चाई भी है कि बाहुबली फिल्म की सफलता ने मेकर्स को हिम्मत दी कि वे अपनी फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज कर सकें। इससे पहले एस शंकर के निर्देशन में बनी रोबोट और आई जैसी फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया गया था। इन फिल्मों ने टेक्नोलॉजी और वीएफएक्स के स्तर में बॉलीवुड को साफ तौर पर टक्कर दी। ये फिल्में बॉक्स ऑफिस पर सफल तो रहीं, लेकिन इन फिल्मों ने हिंदी बेल्ट में वो धमाल नहीं बचाया जो बाहुबली फिल्म ने मचा दिया। साल 2010 में रिलीज हुई रोबोट की तस्वीरें पब्लिक से लेकर फिल्मी मेकर्स के लिए धुंधली हो चुकी थी। यहाँ बाहुबली फिल्म ने साउथ के मेकर्स का माइंडसेट बदलने में पूरी तरह से मदद किया। फिल्म की ऐतिहासिक सफलता ने साबित किया कि अब लैंग्वेज नाम का बैरियर पूरी तरह से टूट चुका है। अगर आपके पास अच्छी फिल्म है तो वो फिल्म देश विदेश में झंडे गाड़ सकती है। बाहुबली फिल्म ने साढ़े छह सौ करोड़ की कमाई करी। वहीं बाहुबली द कंक्लूजन ने 1810 करोड़ की कमाई करके भारत की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। फिल्म की सफलता ने प्रभास को पैन इंडिया सुपरस्टार बना दिया। प्रभास ने इस फिल्म के लिए जितनी भी मेहनत करी उसका पूरा रिजल्ट प्रभास को मिला।
देश विदेश में प्रभास पॉपुलर हो गए और प्रभास की पैन इंडिया लेवल पर जबरदस्त फैन फॉलोइंग देखने को मिली। जुलाई 2015 में रिलीज हुई बाहुबली द बिगिनिंग की अपार सफलता देख इसे दोबारा भुनाने की कोशिश की गई। इसी साल 10 अक्टूबर 2015 को एक तमिल फिल्म को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया गया। ये फिल्म थी पुली, जो कि थलापति विजय की पहली पैन इंडिया फिल्म थी। इस फिल्म में उनके साथ किच्चा सुदीप और श्रीदेवी भी थीं। थलापति विजय की यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई, या यूं कहें कि बाहुबली के एक्सपेक्टेशन को मैच नहीं कर पाई। ये फिल्म बुरी तरह से पिट गई। उधर तेलुगु इंडस्ट्री की तरफ से भी बाहुबली की सफलता को भुनाने के लिए अक्टूबर 2015 में एक और फिल्म रिलीज की गई। इस फिल्म का नाम है रुद्रमा देवी। इस फिल्म में बाहुबली के पॉपुलर चेहरे अनुष्का शेट्टी और राणा डग्गुबती भी थे। साथ ही साथ उनके साथ इस फिल्म में अल्लू अर्जुन भी एक अहम भूमिका में थे। इसके बावजूद ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी। बेचारे मेकर जो बाहुबली से इतना उत्साहित हुए थे वे ठंडे बस्ते में बैठ चुके थे। हालांकि 2017 में बाहुबली द कंक्लूजन ने फिर से इतिहास रच दिया। जनरली फिल्म का सीक्वल पहली फिल्म के इतना इम्पैक्ट नहीं डाल पाता, मगर ये सीक्वल पहली फिल्म से भी तगड़ा था। प्रभास की पॉपुलैरिटी एकदम से बढ़ चुकी थी और उनके लिए एक अलग ही दीवानगी देखने को मिलती, यानी कि इंडस्ट्री को अब तक एक सफल पैन इंडिया सुपरस्टार मिल चुका था। इसके बाद एस शंकर की 2.0 पैन इंडिया पर रिलीज हुई। फिल्म ने कमाई तो अच्छी करी, लेकिन अपने हाई बजट के चलते फिल्म उतनी बड़ी सफल नहीं कहलाई जितनी इस फिल्म से उम्मीद की गई थी। उधर कन्नड़ा इंडस्ट्री में शायद अब तक सुगबुगाहट शुरू हो चुकी थी। फाइनली 21 दिसंबर को एक नए चेहरे के साथ यश की फिल्म kgf chapter 1 रिलीज हुई। अब तक कई पैन इंडिया फिल्में बड़े-बड़े चेहरे के बावजूद औंधे मुंह गिर चुकी थीं। नतीजन kgf chapter 1 से किसी भी तरह की उम्मीद नहीं थी। ऊपर से फिल्म का क्लैश बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की फिल्म जीरो से हो रहा था। लोगों का माथा तब ठनका जब केजीएफ ने शाहरुख खान की फिल्म जीरो को पटकनी दे दिया। धीरे-धीरे हिंदी बेल्ट में केजीएफ की वर्ड ऑफ माउथ के चलते थिएटर्स भरने शुरू हो गए। फर्स्ट वीक ने इस फिल्म ने 21 करोड़ 45 लाख, सेकंड वीक में 11 करोड़ 50 लाख और थर्ड वीक में 7 करोड़ 40 लाख की कमाई करी। इस तरह फिल्म ने अकेले हिंदी बेल्ट में 50 करोड़ के लमसम की कमाई करी। फिल्म का टोटल कलेक्शन रहा 250 करोड़ रुपए। इस तरह बाहुबली के बाद केजीएफ पहली फिल्म बनी जिसने पैन इंडिया लेवल पर सफलता मिली, लोगों का प्यार मिला और फिल्म के जरिए यश को ट्रिमेंडस रिस्पांस मिला। लोग यश के स्टाइल और स्वैग के दीवाने हो गए। इस तरह यश दूसरे एक्टर बने जिन्हें पैन इंडिया सुपरस्टार कहा जाने लगा। 2019 में साहो और सायरा नरसिम्हा रेड्डी जैसी फिल्में रिलीज हुई, मगर ये फिल्में उस तरह का रिस्पांस पाने में नाकामयाब रहीं। तब भी साहो फिल्म ने अपने 350 करोड़ के बजट में 450 करोड़ की कमाई करी, जहां प्रभास के नॉर्थ में स्टारडम के चलते इस फिल्म ने हिंदी बेल्ट में काफी अच्छी कमाई करी। इसके बाद थलापति विजय की फिल्म मास्टर को भी एक तरह से पैन इंडिया फिल्म ही कहेंगे। पुली की तरह ये फिल्म भी हिंदी बेल्ट में ज्यादा अच्छा कमाई नहीं कर पाई। हालांकि फिल्म ने अपने स्टेट में काफी तगड़ी कमाई करके दिखाई। कोविड के बाद ये पहली फिल्म बनी जिसे पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया गया। निश्चित ही इसका इम्पैक्ट फिल्म पर भी पड़ा। इसके बाद भी और भी कई छोटी बड़ी फिल्में पैन इंडिया लेवल पर रिलीज हुई, मगर उन फिल्मों ने कोई भी पैन इंडिया सुपरस्टार नहीं दिया। साल 2021 के अंत में एक तेलुगु की पैन इंडिया फिल्म रिलीज हुई।
फिल्म की हिंदी रिलीज को लेकर काफ़ी संशय था, जिसके चलते फिल्म का प्रमोशन भी नहीं किया गया। ये फिल्म थी pushpa the rise, जो कि अल्लू अर्जुन की पहली सोलो पैन इंडिया फिल्म थी। हिंदी बेल्ट में फिल्म की शुरुआत धीमी थी और लोगों ने फिल्म को क्रिटिसाइज भी किया, मगर पुष्पा ने धीरे धीरे मोमेंटम पकड़ना शुरू कर दिया। अल्लू अर्जुन के फैंस ने फिल्म को हाथों हाथ लिया और फिल्म ने धीरे धीरे थिएटर्स में झंडे गाड़ दिए। इस फिल्म ने अकेले हिंदी बेल्ट में 100 करोड़ तक की कमाई करी। ये गौर करने वाली बात थी कि बॉक्स ऑफिस कोविड के चलते शुष्क पड़ा हुआ था। फिल्म के प्रमोशन पर बाहुबली के वन टेंथ का भी खर्च नहीं किया गया। ये फिल्म सिर्फ अल्लू अर्जुन के स्टारडम और वर्ड ऑफ माउथ के दम पर चली और केजीएफ के बाद इंडियन सिनेमा को अपनी अगली पैन इंडिया सक्सेसफुल फिल्म मिली। इस फिल्म की सफलता के तौर पर अल्लू अर्जुन तीसरे पैन इंडिया सुपरस्टार बनकर उभरे। अभी ट्रिपल आर से जूनियर एनटीआर और रामचरण भी पैन इंडिया सुपरस्टार बन जाएंगे। वहीं सरकारू वारी पाटा से महेश बाबू भी पैन इंडिया सुपरस्टार बन जाएंगे। आने वाले समय में साउथ का हर बड़ा एक्टर अपनी पैन इंडिया रिलीज की तैयारी लेकर बैठा है। वे सभी अपनी किस्मत पैन इंडिया लेवल पर आजमाने वाले हैं। फिलहाल अभी हमारे पास तीन पैन इंडिया सुपरस्टार हैं, प्रभास, अल्लू अर्जुन और rocking star yash, जिन्होंने अपनी फिल्मों को सक्सेसफुली पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया। फिल्मों की सफलता से वे पैन इंडिया सुपरस्टार बन गए। अब आते हैं इस सवाल पर कि कौन बड़ा सुपरस्टार है। दोस्तों, तीनों ही स्टार्स की खास बात कहें या कोइंसिडेंस कहें, इन तीनों की ही फिल्में दो पार्ट्स में रिलीज हुई या होने वाली हैं। rocking star yash की बात करें तो केजीएफ के बाद kgf chapter 2 रिलीज होने वाली है। इस फिल्म को लेकर दर्शकों में एक्साइटमेंट काफी लंबे समय से ही देखा जा सकता है। फिल्म से सफलता की उम्मीद साफ तौर पर की जा सकती है। इस फिल्म के जरिए 100 करोड़ का दांव rocking star yash पर खेला जा चुका है। इसके अलावा भी और भी कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट सुर्खियों में हैं। kgf chapter 2 की सफलता यश के आगे के फिल्मी सफर को तय करेगी। pushpa the rule का भी दर्शकों को बेसब्री से इंतजार है। हाल में ही उनकी फिल्म अला वैकुंठपुरमुलो के लिए भी दर्शकों की अलग ही दीवानगी देखने को मिली, जबकि वो फिल्म एक साल पुरानी फिल्म थी। वहां pushpa the rule तो बॉक्स ऑफिस पर क्या ही कमाल करेगी। फिल्म का बजट 200 करोड़ तक का बताया जा रहा है। प्रभास इस समय इन दोनों से ही काफी आगे दिख रहे हैं। उनके खाते में भारतीय सिनेमा में बन रही सबसे बड़ी-बड़ी फिल्में दर्ज हैं, या यूं कहें कि इंडिया का कोई भी अभिनेता नहीं है जिसके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स में इतने महंगी-महंगी फिल्में हों। रिपोर्ट्स की माने तो वे इस समय एक फिल्म में काम करने के लिए 150 करोड़ की फीस चार्ज कर रहे हैं और इस तरह वे इस समय इंडिया के सबसे महंगे एक्टर बने हुए हैं। 2022 में उनकी फिल्म radhe shyam रिलीज होनी है, जिसका बजट 350 करोड़ है। केजीएफ के डायरेक्टर प्रशांत नील के साथ उनकी फिल्म salaar भी आनी है। इस फिल्म का बजट 250 करोड़ बताया जा रहा है। adipurush में वे भगवान राम के रोल में नजर आएंगे। इस फिल्म का बजट 500 से 600 करोड़ का है। इसके अलावा डायरेक्टर संदीप रेड्डी वांगा की स्पिरिट भी है। इस फिल्म को भी 300 करोड़ के साथ तैयार किया जा रहा है। नाग अश्विन के प्रोजेक्ट के में भी प्रभास नजर आएंगे। इस फिल्म का बजट 500 करोड़ बताया जा रहा है। कुल मिलाकर इतनी बड़ी-बड़ी फिल्में किसी भी एक्टर के पास नहीं है।
अब तक इन पर 1500 करोड़ से भी ज़्यादा का दांव खेला जा चुका है। निश्चित ही प्रभास इस समय के number one pan India superstar हैं। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।